नमस्कार साथियों, सुबह से ही आप सोशल मीडिया पर बहुत सारे वीडियो देख रहे होंगे। अगर जो आप ट्विटर यूज़ करते हैं या फेसबुक यूज़ कर रहे हैं, जालोर के पास में एक आहोर विधानसभा है जिसके अंदर ओडवाड़ा करके एक गाँव है, जहाँ पर सुबह से ही लगातार एक अतिक्रमण की कार्रवाई चल रही है। हाईकोर्ट के आदेश पर, हाईकोर्ट का आदेश है और वहाँ पर ऐसा बताया जाता है 35 बीघा के अंदर करीबन डेढ़ सौ पक्के मकान, कुल मिलाकर साढ़े चार सौ के आसपास मकान है। वहाँ पर ये कार्रवाई चल रही है। सात बजे से ही लगातार पुलिस और प्रशासन के अंदर भारी जाब्ते के साथ में पीले पंजे, जेसीबी और भारी मात्रा के अंदर पुलिस बल था। लेकिन वहाँ पर जैसे ही ये कार्रवाई शुरू हुई तो जबरदस्त तरीके से विरोध हुआ। आप सोचिए, वहाँ के जो लोकल लोग हैं उनका सीधे तौर पर यह कहना है कि कई पीढ़ियों से हम लोग यहाँ पर रह रहे हैं, अचानक ही सरकार, अचानक ही हाईकोर्ट की ओर से जो ये आदेश दिया गया है, दरअसल ये पूरा विवाद क्या था, इसकी जड़ क्या थी, सबसे पहले वो समझना बेहद जरूरी है कि कुछ साल पहले ही दो भाई थे, जमीन के विवाद को लेकर कोर्ट के अंदर चले गए थे और उस कोर्ट ने इस बात को लेकर जाँच की थी जमीन को लेकर। तब ये पता चला था कि ये जो गाँव है इसके अंदर काफी बीघा जमीन है वो ओरण की है, जहाँ पर कई सालों से पक्के मकान बने हुए हैं। और उसके बाद में कार्रवाई लगातार कोर्ट के अंदर सुनवाई चलती रही और 2 मई को हाईकोर्ट की ओर से जालोर प्रशासन, वहां के जो तहसीलदार हैं उनको ये आदेश दिया गया है कि 14 तारीख तक अगर जो कोई मकान खाली कर दे तो अच्छी बात है, नहीं तो 16 तारीख के बाद में 16 तारीख की सुबह कार्रवाई शुरू होनी चाहिए जो भी ओरण के अंदर है। और जैसे ही कार्रवाई, आप सोचिए एक पक्का मकान बनाने के लिए जिंदगी में कितनी मेहनत करनी पड़ती है। एक इंसान को, एक व्यक्ति पैसा खून पसीने से बहाकर और पक्का मकान बनाता है और जब उस आशियाने को तोड़ता हुआ देखता है तो उसके ऊपर क्या बीतती होगी। और बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया पर वहां के वीडियो वायरल हो रहे हैं। एक बच्ची है जो कि कह रही है कि आ, मैं और मेरी माँ हम दोनों ही हैं, मेरी माँ मजदूरी करके ये मेरा मका, पक्का मकान बनाया है, मैंने बीए कर दी है और अब जिस तरीके से मकान तोड़ा मेरी सरकार से विनती है। तो ऐसे खूब सारे सोशल मीडिया और जैसे ही कार्रवाई शुरू हुई तो वहां पर पुलिस का जबरदस्त तरीके से जमावड़ा था। आप देखिए तस्वीरों में देखिए कैसे लोग हैं वो जब से ही कार्रवाई शुरू हुई, जेसीबी आई तो लोग वहां पर आगे आ गए, महिलाएं चीख चीखने लगी, चिल्लाने लगी, तो पुलिस वालों ने जबरदस्ती उनको गाड़ी के अंदर भर दिया, चारों तरफ हाहाकार मच गया। लोग थे वो, महिलाएं थी वो, पुलिस आमने सामने हो गई। और जैसे ही ये जो वीडियो बहुत सारे सोशल मीडिया पर वायरल हुए तो उसके बाद में सरकार की, राजस्थान की भजनलाल सरकार की जबरदस्त तरीके से फजीहत हुई। लोगों ने जमकर लिखा कि सरकार कहां पर है, सरकार सो रही है, सरकार ने इनके पुनर्वास के लिए क्या किया है। या लोगों ने ये भी एग्जाम्पल दिया, इससे पहले जब नागौर के अंदर कुछ हुआ था इसी तरीके से हाईकोर्ट का आदेश था तो उस वक्त हनुमान बेनीवाल आगे आ गए थे, यहां पर कोई नेता आगे क्यों नहीं आ रहा है, तमाम तरीके से। और पिछले दो घंटे से लगातार, क्योंकि आप देखिए राजस्थान के अंदर बीजेपी की सरकार है, भजनलाल की सरकार है, कांग्रेस को तो एक बहुत बड़ा मौका मिल गया चुनाव के अंदर, क्योंकि जो तस्वीरें आ रही है वो तस्वीरें कहीं ना कहीं पुलिस वालों की भी हो सकता है मजबूरी हो, लेकिन जो तस्वीरें आ रही है बहुत भयावह तस्वीरें हैं। तो आप देखिए गोविंद सिंह डोटासरा से लेकर वैभव गहलोत जो कि वहां के प्रत्याशी है, उन्होंने सीधे तौर पर यह बड़ा आरोप लगाया है कि जब राजस्थान के अंदर गहलोत की सरकार थी तो गहलोत सरकार इस पूरे मामले को लेकर पैरवी कर रही थी, लेकिन भजनलाल सरकार ने पैरवी नहीं की, इसीलिए ये इस तरीके के हाल हो गए। सरकार पर कोर्ट को यह आदेश देना पड़ा और प्रशासन कार्रवाई कर रहा है। उन्होंने कलेक्टर से भी बातचीत की है, लीगली एडवाइस भी ली जा रही है। आप देखिए सोशल मीडिया पर जो कमेंट्स आ रहे हैं वो यकीन मानिए कहीं ना कहीं आ, सरकार की ओर से ये बताता है कि सरकार को, या तो सरकार को इस बारे में नॉलेज नहीं था कि इतनी बड़ी कार्रवाई हो रही है और इस तरीके से लोग चीखते चिल्ला रहे हैं। आप देखिए क्या क्या लिखा है उसके बारे में मैं आपको कुछ एक ट्वीट है। जालोर में ये क्या हो रहा है, मनोहर विश्नोई जो कि पत्रकार है, इस तरह डंडे के जोर से लोगों को बेदखल करना दुर्भाग्यपूर्ण है, सरकार को वार्ता करके बीच का रास्ता निकालना चाहिए। ऐसा नागौर के अंदर भी कोर्ट के आदेश पर अतिक्रमण हटाने के लिए प्रशासन पहुंचा था, तो हनुमान बेनीवाल है वो ढाल बनकर। उसके बाद में एक विवेक श्रीवास्तव है जो कि बाड़मेर के रहने वाले पत्रकार है, घर बनाना बड़ा मुश्किल होता है, एक घर बनाने में जीवन लग जाता है, तोड़ना ही तो पहले वहां के बनाने वाले। सबसे बड़ी बात है लोग ये भी कह रहे हैं कि जब इतना बड़ा अतिक्रमण हुआ तो उस वक्त सरकार कहाँ थी, उस वक्त प्रशासन कहाँ था, कोई एक आधी जगह पर अतिक्रमण तो हुआ नहीं, सीध दर्जनों सैकड़ों की तादाद में घर, उस वक्त सरकार और प्रशासन ने कार्रवाई क्यों नहीं की, ये एक अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। अगर अब कार्रवाई करनी भी चाहिए तो, तो सरकार को इनको लेकर कहीं एक दूसरी जगह शिफ्ट करती या बीच का रास्ता क्या हो सकता था या कोर्ट की एडवाइस लेती, ये तमाम चीजें हैं जो कि लोग हैं जमकर सरकार की, मतलब आप सोचिए बहुत सारे ऐसे ट्वीट मिलेंगे। गोविंद सिंह डोटासरा ने लिखा है कि भाजपा के नए राजस्थान में आपका स्वागत है शर्मनाक। दरअसल आप देखिए जो जानकारी निकल कर आ रही है वहां के पूर्व सरपंच है जो कि डिजिटल मीडिया को जिन्होंने इंटरव्यू दिया उसमें यह कहा गया है कि ये जो लड़ाई थी वो दो भाइयों की थी और उसके बाद में लगातार ये यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि दो चार साल से रह रहे हैं, मतलब आप सोचिए दो तीन पीढ़ी से ले रहे हैं और उसके बाद में अचानक इस तरीके की कार्रवाई। अब जो जानकारी निकल कर आ रही है कुछ एक आ, मकान थे वो तोड़ दिए गए, कुछ बाड़े थी जो कच्चे मकानों की बाड़े थी वो भी तोड़ दी गई है। उसके बाद में प्रशासन की ओर से ये कहा गया है कि कल तक आप मकान है वो खाली कर दे। लेकिन अब सबकी निगाह इस बात पर टिकी है कि आखिर भजनलाल सरकार इस पूरे मामले के अंदर क्या कुछ इंटरफेयर करती है, क्या कुछ करती है, क्या बीच का रास्ता निकाल दिए, जिन जिन लोगों के मकान तोड़ दिए गए हैं उनके लिए सरकार किस तरीके से मदद करती है, जिनके अभी मकान है उन्हें बचाने के लिए सरकार क्या कुछ करती है।